Hello everyone, welcome back to this analysis video. So कल है फ्राइडे एंड कल के लिए nifty एंड bank nifty में क्या ट्रेड्स बन रहे हैं, मेरा कल के लिए क्या trade प्लान रहने वाला है, कल मैं कौन-कौन से ट्रेड्स यहाँ पे प्लान कर रहा हूँ, हमेशा की तरह हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है कि जो भी मेरा नेक्स्ट डे का trade प्लान होता है मैं आपको डेली इस वीडियो में बता देता हूँ एक दिन पहले, एंड इसी के बेस पे जो भी मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ वही सारे ट्रेड्स मैं कल लेता हूँ, राइट। सो हमेशा की तरह वही हम चीज़ें डिस्कस करेंगे कि कल मेरा क्या trade प्लान रहेगा nifty bank nifty में। पर उससे पहले एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं कि आज क्या हुआ था, आज कौन से ट्रेड्स बने थे, राइट। सो कल भी मैंने आपको रात को वीडियो डाली थी ये वाली, आज के दिन कौन-कौन सा मैं trade प्लान कर रहा हूँ इसके अंदर सब कुछ मैंने आपको बता दिया था एक दिन पहले कल। तो इसी के बेस पे आज कौन-कौन से ट्रेड्स बने थे एक बार डिस्कस कर लेते हैं फटाफट, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कल का। देखो इसके बेस पे सबसे पहले बात करते हैं nifty की। अगर nifty और bank nifty दोनों में एक टाइम पे मार्केट में आपको पता है कि मॉर्निंग में सेकेंड कैंडल पे ही bank nifty में भी trade में हमें एंट्री मिली थी एंड हमारा यहाँ पे nifty में भी सेकेंड कैंडल पे एंट्री मिली थी, जो मैंने आपको बताया था इस लेवल के ब्रेकआउट पे कॉल का trade. दोनों में एक साथ trade, दोनों में एसएल हिट हो गया था मॉर्निंग में ही। तो या तो आपका nifty में हुआ होगा एसएल या तो bank nifty में, दोनों में से किसी एक में आपका एसएल हिट हुआ होगा, क्योंकि दोनों में trade एंट्री एक साथ मिली थी और स्टॉप लॉस भी हमारा एक साथ हुआ था, राइट। तो मेरा bank nifty में हुआ था, आप में से किसी का bank nifty में, किसी का nifty में हुआ होगा। एक trade हमारा ये हो गया। दूसरा trade हमारा कौन सा बना था उसके बाद, दूसरा trade मैंने आपको बताया था इस लेवल पे मैंने आपको कल बता दिया था कि हमें कॉल बाय करने का प्लान करना है nifty में। 20,050 के लेवल पे हमें कॉल बाय का प्लान करना है, पुट बाय बिल्कुल नहीं करना है। आपका ये फंडा क्लियर होगा पूरी तरीके से, राइट, आपको पता होगा। यहाँ पे हमें पहली बार अपॉर्चुनिटी मिली, यहाँ पे कॉल trade बना कॉल बाय करने का, जैसा मैंने आपको बताया था वीडियो में। दूसरी बार हमें फिर से मार्केट ने यहाँ पे trade दिया, तीसरी बार भी मार्केट ने वहीं पे दिया। देखिए आप इस लेवल पे मैंने आपको कल एक दिन पहले बता दिया था कि कॉल बाय करना है, पुट बाय बिल्कुल नहीं करना है। और आप देखो तीन बार मार्केट ने उस पॉइंट पे आके trade दिया। ऑब्वियसली बात है मैंने बस ये वाला trade लिया, दूसरा trade मैंने नहीं लिया, बट फिर भी आप में से कई लोगों ने दूसरा भी trade लिया होगा। सो ये trade हमारा दो बने, पहला trade हमारा एसएल, दूसरा trade हमारा ये टारगेट मिला और हमारा एसएल, जो I mean जो भी एसएल था वो रिकवर हो गया होगा, या फिर आपका प्रॉफिट में एग्जिट होना चाहिए। अगर हम, क्योंकि हम दो trade पर डे का रूल फॉलो करते हैं तो हमारा प्रॉफिट में होना चाहिए, कॉस्ट टू कॉस्ट या फिर प्रॉफिट, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें bank nifty में, तो bank nifty में ये हमारा एसएल हिट हो गया था। bank nifty में यहाँ पे एक trade बनाया था कॉल का, बट इससे पहले आपको पता है कि ये trade में हमें जो इस trade में एंट्री देने से पहले मार्केट हमें nifty का ये trade दे चुका था, राइट। इस वाले trade में हमें एंट्री मिल चुकी थी, तो ऑब्वियसली बात है bank nifty का trade हमारा नहीं चल रहा था, nifty का ये trade हमारा चल रहा था जिसमें हमारा प्रॉफिट हुआ। तो वो bank nifty के trade में हमें एंट्री लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि nifty में हमारा ऑलरेडी trade में एंट्री मिल चुकी थी सेम टाइम पे, उससे पहले, राइट, उससे 10-15 मिनट पहले हमें trade में एंट्री मिल चुकी थी। तो ये हमारा trade था आज का। तो एक trade में हमारा एसएल, एक trade में हमारा बहुत अच्छा प्रॉफिट, ठीक है। तो जो भी रहा आपका कुछ इस तरीके से रहा होगा। लास्ट में हमारा एक क्लास का सेटअप भी बना था यहाँ पे इस पॉइंट पे। क्लास के तो सारे ही सेटअप्स थे, बट ये स्पेसिफिकली एक क्लास का सेटअप बना था bank nifty में, वो आपने कैप्चर किया होगा तो बहुत अच्छी बात है। एनीवेज, सो अब बात कर लेते हैं कि कल का क्या trade प्लान रहेगा, राइट।
चलो ये रहा फिर nifty का चार्ट, ठीक है। nifty में हमारे पास ये लेवल्स हैं कल के लिए। एंड, uh, कल के लिए थोड़ा, थोड़ा सा देखो, अभी एक चीज़ आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे जो है ना बड़े-बड़े आपको टारगेट्स मिलेंगे एंड बड़े-बड़े स्टॉप लॉस। अभी जिस एरिया में मार्केट मूव कर रहा है, तो चाहे वो nifty हो या bank nifty, आपको बड़े-बड़े कैंडल्स देखने को मिलेंगी। अब थोड़ा सा मैं आपको एग्जाम्पल की तरह आप दिखाऊं तो थोड़ा सा पीछे आप चलो, ठीक है, आप यहाँ पे आओ, इस वाले, इस वाले एरिया में आओ, आप यहाँ पे आओ, आप देखो ये कैंडल्स देख रहे हो किस, कितनी बड़ी कैंडल्स हैं, राइट। बहुत अच्छा मूव आया था इस दिन, बट ये कैंडल्स देखो कितनी बड़ी बड़ी बन रही हैं। बट अगर मैं आपको आज लेके आऊँ तो आज की कैंडल्स देखो कितनी बड़ी बड़ी बन रही है, राइट। बहुत बड़ी कैंडल्स दिख रही हैं आपको, और इस एरिया में यही होगा। तो हो सकता है कि आप में से अचानक से काफ़ी लोगों को बहुत बड़ा प्रॉफिट या बहुत बड़ा लॉस देखने को मिले। तो ये थोड़ा सा जोन इस तरीके का चल रहा है। चाहे आप bank nifty की बात कर लो तो उसके अंदर भी आपको सेम यही चीज़ देखने को मिलेगी। bank nifty में भी आपको दिखाता हूँ, पहले देखो दो दिन पहले का चलते हैं। ये देखो हम आते हैं यहाँ पे आ जाओ, चलो इसी को देख लो। यहाँ पे भी देखो कितनी अच्छी अच्छी कैंडल्स बनी हुई है, दो दिन पहले का है, अट्ठाईस नवंबर का। यहाँ पे अच्छी कैंडल्स हुए, अच्छे प्रॉफिट भी हुए थे हमारे इस दिन। बट थोड़ा सा अगर मैं आपको आज वाले दिन लेके आऊँ तो आज कैंडल देखो, यहाँ पे कैंडल का साइज देखो, ठीक है, कितने, कितने, कितनी छोटी और नॉर्मल कैंडल्स बनी हुई है। बट आज की कैंडल्स देखो कितनी बड़ी बड़ी कैंडल्स बनी है, आप खुद से एक बार कंपेयर भी कर लेना, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको माहौल देखने को मिलेगा, तो थोड़ा सा बच के रहना। बिगिनर्स को हो सकता है प्रॉब्लम हो थोड़ी थोड़ी सी इस वाले जोन में, बट एनीवेज ट्रेड्स क्या बन रहे हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो सबसे पहला जो अपना nifty में trade बन रहा है, nifty में दो ट्रेड्स हमारे बन सकते हैं। सबसे पहला जो trade बनेगा ये वाला हमारा लेवल है nifty का 20,128 का लेवल। ये हमारे लिए एक कॉल बाय का एरिया है। अब देखो कैसे भी हो, हमें यहाँ पे इस पॉइंट पे, इस लेवल पे, मतलब इस लेवल पे हमें कॉल बाय का trade प्लान करना है। हो सकता है कि nifty यहाँ पे नीचे कहीं ओपन हो और इस लेवल को ऊपर ब्रेकआउट दे, तो हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान कर लें और इसका टारगेट जो है, फर्स्ट टारगेट हम ये लेवल रख सकते हैं, दूसरा टारगेट हम ये लेवल रख सकते हैं, ठीक है। नीचे कहीं ओपन होता है और लेवल को ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पे कॉल बाय कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट यहाँ पे हम एंट्री करेंगे कॉल बाय की, ऑफकोर्स ब्रेकआउट पे, ठीक है। अगर nifty यहाँ पे नीचे कहीं ओपन होता है तो हो सकता है इस लेवल को ब्रेकआउट दे ऊपर, और जब ब्रेकआउट दे कैंडल क्लोज हो जाए तो हम यहाँ पे कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट ये लेवल एंड फाइनल टारगेट हमारा ये लेवल। फर्स्ट टारगेट है 20,160 का, फाइनल टारगेट is 20,197। देखो फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट का मतलब क्या होता है, फर्स्ट टारगेट का मेरा सिंपली मतलब होता है कि मैं 80% लॉट्स यहाँ पे बुक कर लूँगा फर्स्ट टारगेट पे, एंड बाकी 20% फाइनल टारगेट के लिए ट्रेल करूँगा एंड उसका स्टॉप लॉस एंट्री पे लगा के फिर ट्रेल करूँगा, ठीक है। ये मेरा सारे ट्रेड्स में यही फोकस होता है, जितने भी ट्रेड्स मैं बताऊंगा तो फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट का मेरा मतलब यही रहेगा। एनीवेज ये हो गया। अगर मान लो ऊपर ओपन होता है कहीं यहाँ पे, तो इस लेवल के नीचे ब्रेकआउट देके टाइम स्पेंड करे थोड़ा बहुत, ठीक है, हो सकता है थोड़ा ज़्यादा नीचे चला जाए एंड फिर वापस इस लेवल के ऊपर आए, तो हम यहाँ पे और ऊपर आके फिर से क्लोजिंग मिल जाए हमारे इस लेवल के ऊपर फिर से। कहने का मतलब यह है कि अगर हमारा जो ये लेवल है, अगर इस लेवल के ऊपर ओपन होता है तो उस केस में इस लेवल को नीचे ब्रेकआउट दे सकता है, ब्रेकआउट देगा, थोड़ा बहुत नीचे जाए, हो सकता है ज़्यादा नीचे चला है चला जाए, और फिर वापस जब इस लेवल के ऊपर आके यहाँ पे क्लोजिंग मिल जाएगी ना, तो हम यहाँ पे कॉल बाय कर सकते हैं अगेन, जिसका first target and second target. इस लेवल पे हमें कॉल बाय की अपॉर्चुनिटी हमें ढूंढनी है। ये सिंपल सा यहाँ पे मेथड है। नाउ दूसरा trade हमारा बन सकता है ये वाला, जो कि थोड़ा सा रिस्की रहेगा। ये trade twenty thousand one nine seven का, यहाँ पे हमें कॉल सॉरी पुट बाय करने की अपॉर्चुनिटी इस लेवल पे हमें ढूंढनी होगी। ये हमारे लिए एक सेलिंग जोन होगा। तो हो सकता है कि मार्केट nifty आए इस लेवल पे और इस लेवल पे आके अच्छे से रिजेक्शन लेके एक रेड कैंडल बनाए, तो उस केस में हम यहाँ पे पुट बाय का प्लान कर सकते हैं, राइट, जिसका फर्स्ट टारगेट हमारा ये लेवल रहेगा एंड फाइनल टारगेट हमारा ये लेवल रहेगा। So first target is twenty thousand one sixty and twenty thousand one twenty eight will be the final target. हो सकता है कि मार्केट इस लेवल पे इस तरीके से रिजेक्शन ना ले, मार्केट क्या कर सकता है कि इस लेवल को सीधा ब्रेक कर सकता है ऊपर की तरफ, और अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो वहाँ पे कॉल वालों को ट्रैप करने की कोशिश कर सकता है। हम वापस नीचे आने का वेट करेंगे उस केस में, अगर ऊपर ब्रेकआउट दे देता है तो नीचे आने का हम वेट करेंगे, और जब नीचे आके फिर से क्लोजिंग मिल जाए तो हम यहाँ पे पुट बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका first target and second target ये रहेगा। सिंपली हमें क्या करना है, twenty thousand one nine seven पे पुट बाय की अपॉर्चुनिटी ही ढूंढनी है, कॉल बाय के लिए सही नहीं है ये, <clears throat> ठीक है। ये हो गया nifty के ट्रेड्स। नाउ अब बात कर लेते हैं bank nifty के ट्रेड्स की। bank nifty में क्या trade बन रहा है, देखो bank nifty में ना कल सबसे एक बहुत अच्छा जो आ, मतलब लोगों को ट्रैप किया जा सकता है, ये हमारे पास एक लेवल है forty four thousand two six nine का लेवल है। तो अगर bank nifty इस लेवल को नीचे ब्रेकआउट देता है ना और कैंडल क्लोज होती है, तो यहाँ पे पुट वालों को ट्रैप करने के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी हमें, ठीक है। पुट वालों को ट्रैप, ये ट्रैप trade का एक सेटअप है। यहाँ पे अगर नीचे ब्रेकआउट होता है इस लेवल के नीचे तो पुट वालों को ट्रैप करने की कोशिश की जाएगी। तो हम क्या करेंगे, वेट करेंगे, ठीक है। ट्रैप जितना ज़्यादा यहाँ पे होल्ड करे कल को, कल, और उतने ही ज़्यादा यहाँ पे पुट वाले बैठेंगे, और अच्छी सी एक ग्रीन कैंडल बना के जैसे ही ऊपर आए और इस लेवल के अंदर फिर से ऊपर आके क्लोजिंग मिल जाए कैंडल, हम यहाँ पे पुट का trade नहीं लेंगे, वेट करेंगे वापस इस लेवल के ऊपर आने का, ठीक है। हो सकता है पहली दूसरी कैंडल ही आ जाए, बट जितने ज़्यादा टाइम स्पेंड करके ऊपर आए ना उतना ही ज़्यादा हमारे लिए सही रहेगा। तो यहाँ पे मतलब ज़्यादा कहने मतलब दो तीन कैंडल बना दे, चार कैंडल बना दे, बहुत अच्छा रहेगा। हो सकता है सेकंड या थर्ड कैंडल में भी आ जाए, जैसे भी आए हमें यहाँ पे सिंपली कॉल बाय की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, पुट वालों को यहाँ पे ट्रैप करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे जब वापस ऊपर आएगा और कैंडल क्लोज हो जाएगी तो यहाँ पे हम कॉल बाय कर सकते हैं, जिसका टारगेट हम यहाँ तक का बना सकते हैं, ठीक है। चाहो तो आप ट्रेल भी कर लेना, बट वैसे तो यहीं तक का टारगेट बनाओ सही रहेगा, forty four thousand four six two का ये मेरा टारगेट रहेगा इस वाले केस में, ठीक है। यहाँ पे हम कॉल बाय, कॉल वालों को, सॉरी पुट वालों को यहाँ पे ट्रैप करने की कोशिश करेंगे, हम कॉल का trade प्लान करेंगे। ये लेवल पे ध्यान रखना, इस लेवल पे हमें कॉल बाय करना है, पुट बाय का अपॉर्चुनिटी हमें नहीं देखनी है। नाउ हो सकता है कि यहाँ पे इस लेवल पे ना आए, मार्केट क्या करे, पहले ही नीचे आने से पहले ही ऊपर जाने की कोशिश करे, तो उस केस में हमारे पास ये वाला trade बन सकता है। देखो हो सकता है कि इस लेवल से आने से पहले, इस लेवल के पास आने से पहले ही बीच में से ही कहीं निकलने की कोशिश करे अगर, तो फिर उस केस में इस लेवल के ब्रेकआउट पे, मतलब ये जो लेवल है अपना, ये वाला लेवल 44,462 का लेवल, इस लेवल के ब्रेकआउट पे फिर हम उस केस में कॉल बाय का प्लान कर सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट हमारा ये रहेगा, ये लेवल, एंड फाइनल टारगेट हमारा ये लेवल रहेगा। So first target will be 44,587, final target will be 44,759। अब देखो यहाँ पे अगर trade बनता है ना ये वाला, तो हो सकता है कि बीच में से ही कहीं से निकलने की कोशिश करे मार्केट, यहाँ से ही पूरा टारगेट ना मिले इसमें, ये थोड़ा सा रिस्की trade हो सकता है, ठीक है। ये वाला मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ये थोड़ा सा रिस्की trade हो सकता है इस तरीके से। अच्छा, अगर मान लो कि इस लेवल के ऊपर पहले से ही ओपन होता है ना, तो हम क्या करेंगे, वेट करेंगे नीचे जाने का, और जब नीचे आके कैंडल क्लोज हो जाएगी तो हम वापस ऊपर आने का वेट करेंगे, ऊपर जाके वापस फिर से कैंडल क्लोज हो जाए तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉल बाय कर, कॉल बाय का प्लान करेंगे, जिसका फर्स्ट टारगेट ये एंड फाइनल टारगेट ये, ठीक है। यहाँ पे इस लेवल पे पुट बाय का प्लान बिल्कुल नहीं करना और ना ही हमें इस लेवल पे पुट बाय का प्लान करना है। इस, इन दोनों लेवल्स पे कॉल बाय के ही प्लान्स, प्लान हमें करने हैं। अपॉर्चुनिटी जो है हमें कॉल बाय की ढूंढनी है, पुट बाय के लिए नहीं देखना है। नाउ अब देखो एक सेलिंग trade, सेलिंग कहने का मतलब यह है कि पुट का trade कहाँ पे बन सकता है। तो nifty में भी एक पुट का trade था, bank nifty में भी एक हमारा पुट का trade बन सकता है। उसके लिए देखो एक लेवल है अपने पास ये वाला 44,759 एंड दूसरा लेवल है हमारे पास ये वाला 44,886 का लेवल। इन दोनों में से किसी एक लेवल पे हमारे को जो है एक काफ़ी अच्छी पुट बाय की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अब हो सकता है कि bank nifty आए इस लेवल पे रिजेक्शन ले, ठीक है। आ, वैसे तो अगर देखा जाए तो इस लेवल को अगर ब्रेकआउट दे देना बिना रिजेक्शन लिए, सबसे अच्छा तो यही रहेगा कि अगर bank nifty हमारे इस लेवल को ब्रेकआउट दे दे ऊपर और कैंडल क्लोज हो जाए, ठीक है, एंड फिर घूम फिर के वापस इस लेवल के नीचे आके क्लोजिंग दे दे, तो इस केस में हमारा बहुत अच्छा पुट का trade बन सकता है, जिसका टारगेट हम फर्स्ट ये बना सकते हैं एंड सेकंड टारगेट हम यहाँ तक के लिए भी लेके आ सकते हैं। तो ये जो टारगेट है, फर्स्ट टारगेट 44,587 है एंड फाइनल टारगेट है 44,462। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना, आ, अभी आगे का बताता हूँ, बट उससे पहले ध्यान रखना कि अगर आप भी इस वाली वीडियो के बेस पे trade करने वाले हो तो मेक श्योर कि आप Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना मेरा। जो भी मैं trade कर रहा हूँ वो सारे जो लाइव अपडेट्स हैं मैं आपको बताता रहूँगा वहाँ पे कि मैं ये कर रहा हूँ, मैं कहाँ पे ट्रेल कर रहा हूँ, कहाँ पे मैं कौन से trade अवॉइड कर रहा हूँ, वो सारे अपडेट्स मैं आपको देता रहूँगा वहाँ पे। तो उस, उसके लिए Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, नहीं तो आप इस वीडियो के बेस पे बिल्कुल भी trade नहीं करोगे, ठीक है। आ, जो Telegram चैनल है डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दे रखा है, उसके अलावा कोई दूसरा चैनल नहीं है मेरा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है वही है मेरा, उसके अलावा कोई भी चैनल नहीं है। अगर आप किसी दूसरे चैनल पे हो जिसका नाम BullScout है बट उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि आप फेक किसी फ्रॉड वाले चैनल वगैरह में बैठे हुए हो, तो उससे दूर रहना। एनीवेज ठीक है, तो हमें यहाँ पे एक पुट बाय की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है इस लेवल पे। एंड इस लेवल पे हो सकता है मार्केट कैसे भी आए, हो सकता है रिजेक्शन लेके रेड कैंडल बनाए तो उस केस में पुट का trade बना दे यहाँ तक का टारगेट, फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट, या फिर इस लेवल को ऊपर ब्रेकआउट देके, ठीक है, और फिर नीचे आए वापस इस लेवल के, तो उस केस में हमारा यहाँ पे पुट का trade बना दे। जैसे भी हो इस लेवल पे हमें पुट के लिए देखना है, थोड़ा सा लाइव मार्केट में देखना पड़ेगा मार्केट कैसे बिहेव कर रहा है। बस हमें लेकिन यहाँ पे कॉल बाय का नहीं देखना, हमें यहाँ पे पुट बाय की अपॉर्चुनिटी देखनी है इस वाले लेवल पे। दूसरा जो है सेम इस तरीके से इस लेवल पे भी हमारा यही होगा। अगर मान लो इस वाले लेवल पे नहीं मिलता है, मार्केट क्या करता है, ना तो यहाँ पे रिजेक्शन लेता है मार्केट और ना ही नीचे आता है, मार्केट सीधा आता है, ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है, यहाँ पे कुछ करता ही नहीं इस तरीके का, सीधा इस लेवल पे आके रुकता है। तो इस लेवल पे हो सकता है अगर ऐसा करता है तो इस लेवल पे फिर हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, इस लेवल पे रिजेक्शन लेके और एक रेड कैंडल बनाए तो उस केस में फिर हम यहाँ पे पुट का trade बना सकते हैं। मतलब इस लेवल पे अगर मार्केट रिजेक्शन लेता है और एक रेड कैंडल बनाता है रिजेक्शन लेके, तो हम यहाँ पे पुट का trade ले सकते हैं, जिसका फर्स्ट टारगेट ये लेवल रहेगा एंड फाइनल टारगेट हम इस लेवल तक का रखेंगे। ठीक है, ये लेवल्स आप देख लेना, यहाँ पे अच्छे से दिख रहा होगा आपको। या फिर रिजेक्शन अगर नहीं लेता है तो हो सकता है कि इस लेवल को ब्रेक कर दे बहुत अच्छे से, और जब ब्रेक कर दे हम वेट करेंगे वापस नीचे आने का और इस लेवल के नीचे फिर से क्लोजिंग मिलने का, इस लेवल के नीचे फिर से क्लोजिंग मिलने का, और फिर हम यहाँ पे जब क्लोजिंग मिलेगी तो पुट बाय का प्लान करेंगे, जिसका फर्स्ट टारगेट एंड ये सेकंड टारगेट रहेगा। सिंपली इन दो लेवल्स पे हमें पुट बाय की अपॉर्चुनिटी देखनी है। अब देखते हैं कि किस पे हमें एंट्री मिलती है, जिस पे भी मिले हमें वो देखना पड़ेगा। ठीक है, अच्छा बेसिक नॉलेज अगर आपको price action की नहीं है तो आप बिल्कुल भी trade नहीं कर पाओगे। ब्रेकआउट्स वगैरह का मतलब पता होना चाहिए, रिजेक्शंस वगैरह का मतलब पता होना चाहिए, कैसे क्या होता है थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए, तभी आप trade करोगे इस पर, तो ठीक है। नहीं तो बेसिक नॉलेज नहीं है तो फिर आप बिल्कुल भी इसको फॉलो नहीं कर पाओगे। This is all price action, right. And ये सारे लेवल्स हैं जिसको हम इस तरीके से कल मेरा जो प्लान है वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। <clears throat> एनीवेज, सो मिलते हैं कल। All the best, bye bye.